आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। अब तक हमने कुछ विशिष्ट न्यून कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों पर चर्चा की। आज हम इस पर आधारित दिलचस्प उदाहरण देखेंगे। क्या आप निम्नलिखित उदाहरण के मान ज्ञात कर सकते हैं? चलिए उदाहरण के पहले भाग पर चर्चा करते हैं। यहाँ हम देख सकते हैं कि इसे हल करने के लिए हमें sine 30 degree, cos 45 degree, tan 30 degree, cos 30 degree और tan 45 डिग्री के मानों की आवश्यकता होगी। इसलिए यहाँ त्रिकोणमितीय अनुपातों से बनी सारणी की सहायता से इन सभी के मानों को प्राप्त करते हैं। और हम जानते हैं कि किसी कोण के त्रिकोणमितीय अनुपात के वर्ग का अर्थ उस त्रिकोणमितीय अनुपात के मान के वर्ग से होता है, न कि कोण के वर्ग से। इसलिए यहाँ हम साइन वर्ग 30 डिग्री का मान साइन 30 डिग्री के वर्ग बराबर यानी कि sine square of 30 degree equals to square of sine 30 degree लेते हैं, जिसे हल करने पर एक बटा चार प्राप्त होता है। इसी प्रकार अन्य त्रिकोणमितीय अनुपातों के मान प्राप्त करते हैं और उपर्युक्त समीकरण में रख हल करते हैं, जिससे समीकरण का मान पाँच बटा छह गुणा वर्गमूल तीन जमा दो प्राप्त होता है। इस मान को और अधिक सरल करने के लिए हम इसके हर का परिमेयकरण यानी कि रैशनलाइजेशन ऑफ डिनोमिनेटर करते हैं, जिससे हमें इसका मान पाँच गुणा दो घटा वर्गमूल तीन बटा छह प्राप्त होता है। इसी तरह यदि हम बात करें उदाहरण के दूसरे भाग की, तो इसे हल करने के लिए भी हम tan 60 degree, cos 45 degree, sec 30 degree और अन्य सभी मानों को सारणी की सहायता से प्राप्त करते हैं और उपर्युक्त समीकरण में रख हल करते हैं, जिससे समीकरण का मान 9 प्राप्त होता है। चलिए एक और उदाहरण देखते हैं।
यदि साइन ए जमा बी का मान एक और कॉस ए घटा बी का मान वर्गमूल तीन बटा दो है, जहां ए जमा बी का मान शून्य डिग्री से बड़ा व नब्बे डिग्री से छोटा या उसके बराबर तथा ए बड़ा है बी से, तो क्या आप बता सकते हैं कि ए और बी के क्या मान होंगे? आइए इसे हल करते हैं। यहाँ हमें समीकरण के बाएं पक्ष में त्रिकोणमितीय अनुपात साइन ए जमा बी और दाएं पक्ष में एक दिया गया है। इसलिए हमें यह जानने की आवश्यकता है कि थीटा के किस मान के लिए साइन थीटा का मान बराबर एक होगा। मान लीजिए किसी थीटा के लिए जिसका मान शून्य डिग्री से बड़ा व नब्बे डिग्री से छोटा या उसके बराबर हो, तो सारणी को देखकर बता सकते हैं कि साइन 90 डिग्री का मान एक होता है, यानी यहाँ थीटा का मान 90 डिग्री है। इसलिए हम समीकरण के दाएं पक्ष में एक के स्थान पर साइन 90 डिग्री लिख सकते हैं। दोनों पक्षों की तुलना करने पर हमें a जमा b बराबर 90 डिग्री प्राप्त होता है, जिसे समीकरण एक से दिखाते हैं। इसी तरह यदि बात करें cos a घटा b बराबर वर्गमूल तीन बटा दो की, तो उपर्युक्त स्थिति के अनुसार सारणी की सहायता से a घटा b का मान 30 डिग्री प्राप्त होता है, जिसे समीकरण दो से दिखाते हैं। चूंकि हमें a और b का मान ज्ञात करना है, इसलिए हम समीकरण एक और दो को जोड़ते हैं, जिसे हल करने पर a का मान 60 डिग्री प्राप्त होता है। तो क्या आप बता सकते हैं कि b का मान क्या होगा? शाबाश! समीकरण एक या दो में से किसी भी एक समीकरण में a का मान रख b का मान 30 डिग्री प्राप्त होता है। तो उम्मीद है कि आपको विशिष्ट कोणों के त्रिकोणमितीय अनुपातों का प्रयोग करना समझ आ गया होगा। अध्यापक भी कक्षा में विद्यार्थियों की सूझबूझ का परीक्षण ऐसे ही कुछ उदाहरणों की मदद से कर सकते हैं।